Welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 19। The dimensions of a rectangular box are in the ratio two is to three is to four. मतलब ये दिया हुआ है कि एक rectangular box है और उसका डायमेंशंस दिया हुआ है। तो rectangular box का मतलब क्या होगा? क्यूबाइडल बॉक्स, ठीक है। रेक्टेंगुलर मतलब, rectangular box मतलब कि क्यूबाइडल बॉक्स, और उसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट का रेशियो दे दिया है डायमेंशंस का। और फिर आगे कुछ दिया हुआ है, क्या बोल रहा है? The difference, हम यदि डिफरेंस निकालें बिटवीन किसके किसके बीच में, इसके बीच में, देखिए यहाँ से, यहाँ से लेकर के the cost of covering it with a sheet of paper at rupees eight metre square, मतलब कि एट मीटर स्क्वायर के हिसाब से यदि हम कॉस्ट ऑफ कवरिंग निकालें एक सीट ऑफ पेपर से, मतलब कवर किया जा रहा है किसको, rectangular box को, ठीक है। हो सकता है गिफ्ट हो, गिफ्ट को नहीं रैपिंग करते हैं तो उसको रैप करने के लिए चारों तरफ से rectangular box को एक सीट ऑफ पेपर से किया जा रहा है, तो उसका रेट दे दिया है कि रुपीज़ एट लग रहा है पर मीटर स्क्वायर, और दूसरा रेट दे दिया है नाइन पॉइंट फाइव जीरो लग रहा है पर मीटर स्क्वायर कवर करने के लिए, ठीक है। और इन दोनों का, दोनों प्राइसेस के द्वारा जितना भी कॉस्ट लगेगा, मतलब इसके द्वारा कुछ कॉस्ट लगेगा, इसके द्वारा कुछ कॉस्ट लगेगा, दोनों का जो कॉस्ट होगा उन दोनों का डिफरेंस दे दिया है 1248। तब पूछा है कि find the dimensions of the box, तब उस बॉक्स का डायमेंशन बताइए, मतलब लेंथ ब्रेथ हाइट बताइए। करेंगे कैसे? सबसे पहले, सबसे पहले आप लेंथ ब्रेथ और हाइट का एग्जैक्ट वैल्यू फाइंड कर लेंगे। मतलब यहाँ पर लेंथ ब्रेथ हाइट हम यूज नहीं करते हैं, डायमेंशंस यूज कर लेते हैं। तो let the dimensions of, let the dimensions of, dimensions of the rectangular box are, यहाँ पर हो जाएगा two x comma three x and four x. Okay, तो ये हमारा हो गया डायमेंशंस। अब इन डायमेंशंस का यूज करके हम निकाल सकते हैं area, area of the rectangular box. Area क्यों निकालेंगे? क्योंकि रेट जो है ना पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से दिया हुआ है कवर करने का। तो अभी आप जो है मान लो किसी rectangular box को ऊपर से कवर करोगे तो एक्चुअली क्या कवर कर रहे हो आप, उस rectangular box का एरिया कवर कर रहे हो चारों तरफ का, है कि नहीं? मतलब Surface Area आप कवर कर रहे हो, तो आपको Surface Area पहले निकालना पड़ेगा इस rectangular box का। तो हम निकाल लेते हैं surface area, surface area of the rectangular box.
Rectangular box, surface area of the rectangular box is equal to क्या होगा, हम जानते हैं टू टाइम्स, वही फॉर्मूला लगा दीजिए, L B plus B H plus L H, यहाँ से आ जाएगा टू टाइम्स, मल्टीप्लाई कर दीजिए टू एक्स मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पर भी अच्छे से लिखते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा टू टाइम्स और ये हो जाएगा two x multiplied by three x plus three x multiplied by four x plus four x multiplied by two x, ठीक है। तो अब यहाँ पे आ जाएगा टू टाइम्स, यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री टू जा six, six x square plus three four जा twelve x square plus four to जा एट एक्स स्क्वायर, हो जाएगा टू टाइम्स, यहाँ पे कितना हो जाएगा देखिए ट्वेल्व और six eighteen, eighteen and eight twenty six, तो हो जाएगा twenty six x square, multiply कर लीजिए तो हो जाएगा two four two twenty six two जा टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू टू जा four and five, fifty two centi sorry fifty two x square. और इनको सेंटीमीटर में या मीटर माने हैं तो मीटर माने हैं शायद, देखिए यहाँ पर हम टू एक्स यहाँ पर माने हैं लेकिन यूनिट नहीं लिखे थे यहाँ पर, इतना मीटर मानिएगा और थ्री एक्स मीटर मानिएगा और इसको मीटर, मतलब कुछ भी मान सकते हैं, तो हमने यहाँ पे मीटर मान लिया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इतना मीटर स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ये जो है एक ही में है पूरा complete, fifty two x square metre square. अब क्या करना है, हमें निकालना दिया हुआ क्या है, डिफरेंस दिया हुआ है, difference between the cost of covering. तो हम निकाल लेंगे यहाँ पर कि सिंस ये दिया हुआ है, since difference, difference between, between the costs of covering, तो कवरिंग कॉस्ट का जो डिफरेंस है वो दे दिया है, कितना दिया हुआ है one thousand two hundred forty eight, one thousand two hundred forty eight rupees. अब ये बताइए, ये जो डिफरेंस दिया हुआ है, यदि हम डिफरेंस निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे? देखिए डिफरेंस में और सब्ट्रैक्शन में थोड़ा सा अंतर है। सब्ट्रैक्शन का मतलब ये होता है कि जब हम बोला जाएगा कि सब्ट्रैक्ट टू फ्रॉम थ्री, मतलब कि थ्री माइनस टू करेंगे, लेकिन डिफरेंस का मतलब हो गया, जैसे कि मान लीजिए बोला कि टू और थ्री में डिफरेंस निकालिए, तो क्या करेंगे आप, हमेशा आप थ्री माइनस टू करेंगे हमेशा। लेकिन ये बोलेगा कि सब्ट्रैक्ट थ्री फ्रॉम टू, तो क्या करेंगे, टू माइनस थ्री करेंगे। यदि बोलेगा कि subtract three, subtract two from three, तो क्या करेंगे, थ्री में से टू माइनस करेंगे। सब्ट्रैक्शन का मतलब होता है जो कहता है वही करना पड़ता है, लेकिन सब डिफरेंस का मतलब हमेशा बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करना होता है। तो यहाँ पर भी देखेंगे कि यदि किस कौन सा कॉस्ट जो है ज़्यादा आएगा और उसमें से माइनस करेंगे छोटे वाले को, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पर 9.50 रुपीज़ पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से यदि हम कॉस्ट निकालेंगे तो ज़्यादा आएगा, तो इसमें से माइनस करेंगे, इसके वाले कॉस्ट से माइनस करेंगे इस वाले में, ठीक है। तो कॉस्ट निकालेंगे यदि cost at the rate eight, sorry, cost at the rate 9.50 rupees per metre square में से माइनस करेंगे cost at the rate eight rupees per metre square, तो इन दोनों का यदि डिफरेंस निकालेंगे तो ये आएगा 1248 रुपीज़, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझिएगा, यदि इतना पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से यदि हम कॉस्ट निकालेंगे तो क्या करेंगे, हमें पूरा एरिया पता है 52 एक्स स्क्वायर, इसमें यदि मल्टीप्लाई कर दें हम 9.50 का तो निकल जाएगा टोटल कॉस्ट, क्योंकि वन मीटर स्क्वायर का यहाँ पर कॉस्ट पता है। देखिए जब रेट दिया रहता है इसका मतलब कि वन मीटर स्क्वायर का ये जो नीचे दिया हुआ है पर में ना, पर मीटर स्क्वायर, तो ये जो मीटर स्क्वायर है ये बता रहा है कि वन मीटर स्क्वायर एरिया का जो कॉस्ट है वो है 9.50। तो यदि वन मीटर स्क्वायर का कॉस्ट मिल गया तो हमें निकल सकता है fifty two fifty two x square metre square का जो कॉस्ट है, मतलब टोटल जो एरिया का कॉस्ट है वो निकल जाएगा। क्या करके, मल्टीप्लाई करके। तो मतलब कि कॉस्ट निकल जाएगा ऐसे 52 एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई कर देंगे रेट से 9.50 से, तो ये निकल गया टोटल कॉस्ट, ये निकलेगा रुपीज़ में, ठीक है, minus cost at the rate of इतना क्या क्या करेंगे, यहाँ पर 52 में मल्टीप्लाई कर देंगे, 52 एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई कर देंगे 8 से, ओके। ये निकल गया टोटल कॉस्ट का डिफरेंस इज इक्वल टू हो जाएगा 1248। अब यहाँ पर सॉल्व करना है, अब मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं, देखिए 9.5 है, जीरो भी ले लीजिए, क्या दिक्कत है, यहाँ हो जाएगा 52, तो टू जीरो जा जीरो, टू फाइव जा टेन, वन और टू नाइन जा एटीन और वन नाइनटीन, फाइव से करिए, फाइव जीरो जा जीरो, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव का फाइव, टू बचा फाइव नाइन जा forty five, forty five and two forty seven, ये हो जाएगा जीरो जीरो और नाइन फाइव फोर्टीन का four, one carry over, seven one eight nine और फोर, मतलब कि दो डेसिमल बढ़ाना है, दो डेसिमल बढ़ा दिए, फोर हंड्रेड नाइन्टी फोर आया यहाँ पे, four hundred ninety four x square तो रहेगा ही, माइनस, अब यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं, एट टू जा सिक्सटीन का six, one carry over, eight five जा forty, forty and one forty one, four hundred sixteen x square हो जाएगा आपका, इक्वल टू हो जाएगा one thousand two hundred forty eight. अब यहाँ डिफरेंस निकाल लेते हैं, देखिए फोर हंड्रेड नाइन्टी फोर में से यदि फोर हंड्रेड सिक्सटीन माइनस करेंगे तो मिलेगा आपको एट, देखिए फोर में से माइनस करिए एट, मतलब फोर्टीन में से एट, सिक्स माइनस करिए तो मिलेगा आपको एट, फिर यहाँ मिलेगा एट, एट में से वन जाएगा सेवन, उसके बाद फोर में से खत्म हो जाएगा ये, ठीक है, मतलब कि सेवेंटी एट हो जाएगा एक्स स्क्वायर।
equal to आ जाएगा one thousand two hundred forty eight. अब यहाँ से आप जो है फाइनली सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ से मिलेगा आपको x square equal to one thousand two hundred forty eight में डिवाइड कर देंगे कितना से, सेवेंटी एट से, और ये कटेगा तो कितना आएगा, पहले हम इसको टू से कटाते हैं, टू थ्री जा सिक्स, टू नाइन जा, टू थ्री जा सिक्स एंड वन बचा एटीन, टू नाइन जा एटीन, यहाँ से टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू टू जा फोर एंड टू फोर जा एट। अब यहाँ पे थर्टीन से कटेगा, थर्टीन थ्री जा, वैसे आप थ्री से कटा सकते हैं, थ्री वन जा थ्री एंड थ्री थ्री जा नाइन, यहाँ थ्री से कटे थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स एंड ये नहीं जा पाएगा तो जीरो बढ़ाएंगे और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। क्या ये थर्टीन से कट जाएगा, थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन का टेबल पढ़िए, थर्टीन वन जा थर्टीन हो जाएगा एक बार, और कितना बचेगा, सेवन बचेगा, सेवेंटी एट, और थर्टीन सिक्स जा होता है सेवेंटी एट, तो मतलब कि आ गया यहाँ पर सिक्सटीन। और एक्स स्क्वायर हमने यहाँ एक्स स्क्वायर निकालना हमें है, तो यहाँ से हमें निकल जाएगा क्या, एक्स बराबर स्क्वायर रूट ले लेंगे बोथ साइड्स में, तो यहाँ पे मिल जाएगा स्क्वायर रूट सिक्सटीन, मतलब कि मिल गया फोर मीटर आपको मिल, सॉरी फोर, सॉरी सॉरी ये जो एक्स है ना वो तो फैक्टर है ना, तो फोर मिलेगा केवल, ओनली फोर। तो एक्स बराबर ये जो यहाँ पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा dimensions of the rectangular box. पूछा क्या एक्चुअली, डायमेंशन से पूछा है, तो यहाँ लीजिए, यहाँ पर निकाल लेते हैं हम, hence dimensions are, hence dimensions are क्या होगा, पहला यहाँ पर देखिए टू एक्स मीटर ये है, मतलब कि two into four equal to eight metre, ठीक है। दूसरा डायमेंशन हो जाएगा यहाँ पर देखिए थ्री एक्स, मतलब कि थ्री इंटू फोर मतलब कि ट्वेल्व मीटर, और थर्ड डायमेंशन होगा four x means four into four sixteen metre. तो ये हो जाएंगे आपके dimensions and these are your answers. Thank you so much for watching. Like कर दीजिए, दोस्तों को शेयर करिए और जितना ज़्यादा हो सके कमेंट लिखिए। Thank you so much again, bye.